Achievers IQ Education में आपका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम रसायन विज्ञान के अम्ल, क्षार एवं लवण से जुड़े हुए टॉप 20 एमसीक्यूज के बारे में जानेंगे, जो कि हमारे आने वाली किसी भी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। आइए चलते हैं आज के पहले प्रश्न पे। और आज का हमारा पहला प्रश्न है, लिटमस विलयन जो बैंगनी रंग का रंजक होता है यह किस पदार्थ का बना होता है? हमारे ऑप्शन है कवक या लीचेन या जिम्नोस्पर्म या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लीचेन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सूचक की तरह इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है? हमारे ऑप्शन है हल्दी या मैथिल ऑरेंज या फिनोल्फथेलिन या मूली। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मूली। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गंधीय सूचक नहीं है? हमारे ऑप्शन है वैनिला या प्याज या शकरकंद या लौंग का तेल। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी शकरकंद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन द्विक्षारकीय अम्ल है? हमारे ऑप्शन है एच सी एल या एच थ्री पी ओ फोर या एच एन ओ थ्री या एच टू एस ओ फोर। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी एच टू एस ओ फोर। अगला प्रश्न है, पोटास एलम होते हैं। हमारे ऑप्शन है एक साधारण लवण या एक मिश्रित लवण या एक अम्लीय लवण या एक द्विक लवण। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी एक द्विक लवण। अगला प्रश्न है, एसिटिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है क्योंकि हमारे ऑप्शन है इसके जलीय विलयन अम्लीय होते हैं या ये ज़्यादा आयनित होते हैं या ये कम आयनित होते हैं या ये माइनस सी ओ ओ एच समूह रखते हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी ये कम आयनित होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में सबसे प्रबल लवण कौन सा है? हमारे ऑप्शन है एन ए सी एल या सी ए सी एल टू या बी ए एस ओ फोर या एल आई सी एल। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए एन ए सी एल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक से अधिक अम्लीय लवण बनाएगा? हमारे ऑप्शन है C H three C O O H या एच थ्री पी ओ फोर या C H three C H two C O O H या जेड एन ओ। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एच थ्री पी ओ फोर। अगला प्रश्न है, एक विलयन किसी नीले लिटमस को लाल रंग से परिणत कर देता है तो संभवतः विलयन का पीएच मान होगा। हमारे ऑप्शन है आठ या दस या बारह या छः। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी छः। अगला प्रश्न है, जल के अम्लीय एवं क्षारकीय विलयन किसके कारण विद्युत के सुचालक होते हैं? हमारे ऑप्शन है H प्लस आयन के कारण या ओ एच माइनस आयन के कारण या H plus एवं ओ एच माइनस दोनों के कारण या इनमें से कोई नहीं।
इसका सही आंसर है ऑप्शन सी H प्लस एवं OH माइनस दोनों के कारण। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से धातु ठंडे जल से अभिक्रिया कर धातु के हाइड्रोक्साइड बनाएंगे? हमारे ऑप्शन है सोडियम एवं पोटेशियम या मैग्नीशियम एवं कैल्शियम या सोडियम एवं कॉपर या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सोडियम एवं पोटेशियम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफेदी करने में किया जाता है? हमारे हमारे ऑप्शन है C A H C O three का होल ट्वाइस या सी ए ओ एच का होल ट्वाइस या एन ए ओ एच या N A H C O three. इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बुझा हुआ चूना है? हमारे ऑप्शन है सी ए ओ या सी ए ओ एच का होल ट्वाइस या सी ए सी ओ थ्री या सी ए। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सी ए ओ। अगला प्रश्न है, लवण N A two C O three का जलीय विलयन का पी एच होगा। हमारे ऑप्शन है सात या सात से अधिक या सात से कम या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सात, अर्थात उदासीन। अगला प्रश्न है, एसिटिक अम्ल का आई UPAC नाम है। हमारे ऑप्शन है एथेनॉइक अम्ल या मैथेनॉइक अम्ल या प्रोपेनोन या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मैथेनॉइक अम्ल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आयन लाल लिटमस को नीला कर सकता है? हमारे ऑप्शन है H या OH या सी एल माइनस या ओ टू माइनस। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी OH। अगला प्रश्न है, कोई विलयन नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो इसका पीएच संभवतः होगा। हमारे ऑप्शन है पाँच या सात या आठ या दस। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए पाँच। अगला प्रश्न है, ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? हमारे ऑप्शन है संतरा या टमाटर या सिरका या इमली। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी टमाटर। अगला प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है। हमारे ऑप्शन है C A S O four into two H two O या C A S O four into half H two O या N A two C O three into ten H two O या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है option B C A S O four into half H two O. आज का अंतिम प्रश्न है, लिटमस विलयन जब न तो अम्लीय होता है और न ही क्षारीय, तब यह किस रंग का होता है? हमारे ऑप्शन है लाल या नीला या बैंगनी या काला। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बैंगनी। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारियाँ यूजफुल लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट जरूर करें। Thank you and thanks for listening.